हाँ जय हिंद मेरे तमाम भाइयों को इस वक्त जो हमारी वीडियो को देख रहे हैं, जिन्होंने लाइक किया, सब्सक्राइब किया, भाई मैं तहे दिल के साथ धन्यवाद करता हूँ उन तमाम लोगों का जिन्होंने हमें मोहब्बत दी, हमें सपोर्ट करी और हमारे साथ हैं। उस्ताद जी के साथ Bhopal Aseel care में उनका धन्यवाद करता हूँ और स्वागत करता हूँ। आ देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है गेरू का इलाज। अमूमन जानवरों के पैरों में छपके पड़ जाते हैं, लाल निशान आ जाते हैं और उस्ताद जी ने मुझे बताया है कि यार इस पर वीडियो बनना चाहिए, माँ साहब आप इस पर वीडियो ज़रूर बनाइए। तो उस्ताद जी के कहने पे और आपकी मोहब्बत के लिए उस्ताद जी आज अपना काम छोड़ के आप लोगों के लिए आए। देखिए भाई, अगर हम वीडियो बहुत कम इसलिए डाल पाते हैं क्योंकि उस्ताद जी का बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल होता है और उस्ताद जी ख़ास तौर से आप लोगों के लिए आते हैं और आपको बताते हैं। काफ़ी मेरे पास ऐसे कुछ कभी कमेंट भी आते हैं, भाई जल्दी से आप बताएं, जल्दी से ये करें। तो भाई मैं उन लोगों के लिए कहना चाहता हूँ, ये टू मिनट नूडल्स वाला शो नहीं है भाई, इसे सालों साल लग जाते हैं उस्तादी के लिए, सीखने के लिए सालों साल लग जाते हैं और वो इंसान सालों की मेहनत आपको कुछ मिनट में बताना चाहता है। तो थोड़ा सा सब्र आपको भी रखना पड़ेगा। और उस्ताद जी की तो मोहब्बत ऐसी है कि इतनी मोहब्बत में, इतने प्यार से हम लोगों को समझाते हैं, बताते हैं कि उस्ताद जी के साथ साथ बहुत कुछ मुझे सीखने को भी मिला। उस्ताद जी एक अच्छे इंसान भी हैं, अच्छे बेशक बेशक उन्हें इज्जत लोग ऐसे ही नहीं देते। लोगों की मैंने मोहब्बतों में सर झुकते हुए यूं ही नहीं देखे, बड़ा हो या छोटा हो या बूढ़ा हो। तो जो भी भाई कहते हैं कि भाई वीडियो आप थोड़ा छोटा बनाओ, थोड़ा ऐसा करो, भाई मैं फिर से कहूँगा ये जो नुस्खे होते हैं ये सालों से उस्ताद जी के पास हैं, उस्ताद जी इसका इस्तेमाल करते हैं और हमें भी अच्छा लगता है कि आप लोगों के साथ हम बातचीत करें, थोड़ी आपसे बात करें, थोड़ा अपनापन महसूस हो। तो आपको थोड़ा सा भाई मैं कहूँगा बर्दाश्त करना पड़ेगा। तो उस्ताद जी से जानते हैं आज गेरू का इलाज उस्ताद जी कैसे बताते हैं, क्या देसी नुस्खा है और मात्र भाई पाँच रुपए नहीं लगेंगे आपके। अगर आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखी तो सिर्फ इसकी मात्रा पाँच रुपए से ज़्यादा की नहीं है। पाँच रुपए में गेरू का इलाज कहाँ, किधर, सिर्फ इधर देखिए, बताते हैं अभी।
जी ये देखिए आप, कपूर जो मैंने एक चुटकी ले लिया, इस तरह से लेना आपको, ये कपूर होगा, होगा है ना। ये बहुत आसान नुस्खा, बहुत हसीन नुस्खा और बहुत मेहनत से मिला हुआ नुस्खा है कि मैं इसको आप पे, आपके पास जो है कि कोड़ियों के भाव, आपकी मोहब्बत में, आपके इखलास खुलूस में, आपकी मोहब्बत में मैं आपको ये नुस्खे बता रहा हूँ भाई मेरे। मैंने कितने पापड़ बेले, ये बाल सफ़ेद जो होगा ना, ऐसे नहीं होगा, इनके चक्कर लगा उस्ताद हो गए। ये रहा सिंदूर, इस तरह से एक चुटकी ले लें आप, ये रहा, और ये दोनों, और ये खोपरे का तेल जो कि मैं बता चुका हूँ अच्छी तरह से, और वैसे मास्टर साहब को भी बता चुका हूँ, ये इंशाल्लाह आपको जो भी कमी वैसी होती है ये सब बताएंगे आपको इंशाल्लाह। भाई मेरे देर में ही खैर है। इस तरह से थोड़ी देर तो लगेगी, मगर वीडियो आपके समझ में भी आना चाहिए। आज अगर आपको मैं जल्दी जल्दी बोल दूँ, हाई स्पीड से बोल देता हूँ तो आपके समझ में नहीं आएगी। इसको समझना ज़रूरी, समझ के दिमाग में बिठा लें, या हो सके तो आप अपनी किताबों में लिखें भाई। अगर लिखेंगे तो आगे किसी उस्ताद की मोहताजी नहीं रहेगी आपको। और इंशाल्लाह मैं जानता हूँ कि आप किसी चीज़ के मोहताज नहीं हैं, कि आपको जो चाहिए मैं इंशाल्लाह आपको बताता रहूँगा, आप पूछते रहें, इंशाल्लाह मैं आपको बताता रहूँगा। और जो भी है इसके अंदर एलोवेरा का भी मैंने बताया था कि पेट की गर्मी किस तरह से निकाली जाती है, और टापे के अंदर जब मुर्गे को लगाएं तो उसके अंदर साफ़ सफाई का होना भी बहुत ज़रूरी। पानी डालना है तो पानी के अंदर भी मैंने आपको बताया, कोई आपसे छुपाया नहीं है। मैंने जितनी मेहनतें करी हैं, साइकिल से पैर पैदल जाके ये परवाजी को सीखा है और आप तलक पहुँचाई है। ये आप नहीं जानते कि मैं जानता हूँ जितनी मेहनत मैंने करी है। तो आप इसका सिला मुझे दें भाई, इसको करें, करके बताएं। तो ये सब चीज़ें हो गई। अब इसको लगाने का तरीका है कि एक रोई ले लें और लकड़ी के अंदर लपेट लें। ये कान साफ़ करने की जो भी आती है काली वगैरह, उससे गेरू नल्ली के ऊपर लगाएं शाम के टाइम। ये लगाते हैं दोनों साइड। जो गेरूपन होता वो पेट की गर्मी से होता, और टापे के अंदर जो गंदगी होती है उससे होता, पानी में जो ख़राबी आती है उससे होता। पानी के लिए भी बेहतरीन मैंने दवाइयाँ बता चुका हूँ मासा। और जो है कि आप इसको लगाएं, आपको समझाया भाई, समझ लें, आप गौर से समझें, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, कम से कम टाइम में इंशाल्लाह आपको मैं चीज़ बना के बताऊँगा। तरह से सिंदूर और कपूर को मिला लें, ये खोपरे का तेल है, आप इतना मिलाएं जितना नली पे चढ़ जाए और आसानी से चढ़ाएं, ज़्यादा ऊपर ना जाएं, घुटने से नीचे नीचे रखें, जहाँ तक नली में छपके दिखते हैं दोनों तरफ तरह से लगाते जाएं। वो ये जो चीज़ें ना बेतलबों को नहीं दी जाती हैं, तड़प हो तलब हो इसलिए दी जाती हैं भाई, तड़प होगी तलब होगी जब भी सीख पाएंगे आप। ये फार्मूले ऐसे नहीं मिल जाते हैं। आज अगर आपको किसी उस्ताद के पास चक्कर लगाना हो तो परेशानी उठाना पड़ती है। मैं आपको इंशाल्लाह इससे अच्छी वीडियो डालूंगा और बताता जाऊंगा। जय हिंद, जय भारत।